किसी भी कंपनी के लिए दोस्तों interview के लिए जब जाते हैं तो उस टाइम एक मन में डाउट बना रहता है, मुझे इंग्लिश आती नहीं है, क्या मेरा interview इंग्लिश में होगा, हिंदी में होगा? काफ़ी लोगों का ये क्वेश्चन रहा है कि भैया मुझे interview के रिलेटेड बताइए, कुछ बता दीजिए कि हिंदी में interview दे या इंग्लिश में। क्या वहाँ पे पूछता है, हिंदी पूछता है या इंग्लिश पूछता है? मेरा इंग्लिश कमज़ोर है, क्या करे? ये सब चीज़ें जो डर है, सापूजी पूंजी में जाओ, L&T में जाओ, कोई भी कंपनी में, डजेंट मैटर कि आपको ब्रांड कंपनी में ही जाना है या लोकल कंपनी में ही। डजेंट मैटर कि आपको ब्रांड कंपनी में ही इंग्लिश पूछा जाएगा या लोकल कंपनी में ही इंग्लिश पूछा जाएगा। तो ये डाउट आज ना क्लियर कर देंगे हम। वीडियो थोड़ा ध्यान से सुन लेना, समझ लेना, उसके बाद जाओ interview के लिए, बिल्कुल टेंशन फ्री होके जाओ। बोले ना, बिल्कुल टेंशन फ्री होके जाओ। अपना एक्सपीरियंस मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। देखो, interview, कभी भी interview का मतलब हुआ कि आप अपने बारे में बताइए। मैटर नहीं करता कि आप हिंदी में बताइए या इंग्लिश में बताइए, मैटर करता है कि आप काम कितना जानते हैं। मैटर करता है कि आपको क्या पता है, आप कितने अच्छे तरीक़ा से समझा पा रहे हैं। Because कि आप एक civil इंजीनियर हो, तो civil इंजीनियर हो, आपको पढ़ने आना चाहिए इंग्लिश, क्योंकि साइट पे मैक्सिमम चीज़ें जो होती है वो आपको इंग्लिश से काम चलता है, तो आपको आना चाहिए इंग्लिश। मैं इतना नहीं बोला हूँ कि एकदम फ्लुएंटली इंग्लिश कि भाई एकदम फ्लुएंटली बोले जा रहे हैं, मेरे को भी फ्लुएंटली इंग्लिश नहीं आती है, लेकिन फ्लुएंटली इंग्लिश का ज़रूरत भी नहीं पड़ता है साइट पे। आपको बस एक नॉर्मल टूटा फूटा जो इंग्लिश होता है ना, वो अगर आ रहा है ना, ओके हो आप, बिल्कुल आप जाइए साइट पे, interview दीजिए, आराम से सिलेक्शन मिलेगा। बस क्या है कि वो स्टार्ट करेंगे इंग्लिश में, जो एचआर है वहाँ के ह्यूमन रिसोर्स, वो स्टार्ट करेंगे आपसे इंग्लिश में, लेकिन आप चाहे कन्वर्ट करके हिंदी में ला सकते हो। जैसे कि कुछ वर्ड आपको इंग्लिश से स्टार्ट करना है, उसके बाद फिर आस्ते आस्ते हिंदी में ट्रांसलेट हो जाओ। ज़रूरी नहीं है, क्योंकि आपको समझाना है। वहाँ पे आप इंग्लिश क्लास करने नहीं गए हैं या फिर इंग्लिश सीखने नहीं गए हैं, सिखाने नहीं गए हैं। गए क्या है करने, आप अपने बारे में बताने, आपको कितना नॉलेज है। क्योंकि आप वहाँ पे साइट पे जाइएगा तो एज ए साइट इंजीनियर हो आप या फिर ऑफिस इंजीनियर हो, तो वहाँ पे साइट इंजीनियर, सपोज आप सिविल लाइन का मैं बता रहा हूँ, IT sector के लिए तो आपको इंग्लिश मोस्ट आना ही चाहिए, लेकिन ये जो है सिविल लाइन, इसमें आपको इंग्लिश उतना नहीं भी आ रहा ना तो बिल्कुल आराम से आपका सिलेक्शन होता है। यहाँ पे मैटर करता है कि नॉलेज आपको कितना है, आपको एस्टिमेशन आ रहा है, बीबीएस आ रहा है, क्या आ रहा है, सर्वेइंग आ रहा है, नहीं आ रहा है, ये सब चीज़ें मैटर करता है। क्योंकि साइट पे आप कोई इंग्लिश पढ़ा लिखा इंसान से बात नहीं करेंगे, बात किन से करेंगे? जो आठवीं पढ़ा है, जो दसवीं पढ़ा है, जो नहीं पढ़ा है, उन लोगों के साथ आपका बातचीत होगा। जो लोग काम करते हैं, जो सरिया बांधते हैं, जो कंक्रीटिंग करते हैं, उन लोगों के साथ आपका बातचीत होगा। साइट पे जाएंगे तो सिर्फ यहाँ पर इंग्लिश से बात नहीं करेंगे आप। लेबर मजदूर जो वहाँ पे मिस्त्री होते हैं, मजदूर होते हैं, उनसे आप इंग्लिश में बात नहीं करेंगे। वहाँ एक लैंग्वेज क्या चलता है, कॉमन लैंग्वेज हिंदी। इंडिया में काम कर रहे हैं, आपको हिंदी आना बहुत ही ज़रूरी है, मस्ट है हिंदी। अगर हिंदी आ रहा है, सही ढंग से बोल पा रहे हो, अगर हिंदी सही से बोल पा रहे हो ना, ओके है, आपका जॉब लग जाएगा, समझे। इसीलिए टेंशन आज से छोड़ दीजिए कि हमें इंग्लिश आता है नहीं आता है, फ़र्क नहीं पड़ता है। छोटा टूटा फूटा आ रहा है, बस हो गया, आपका काम निकल गया उसमें। बस करते रहिए ना तैयारी, कभी भी कर लीजिए, ज़रूरी नहीं है भाई दो चार गाना सुनोगे ऑटोमेटिक समझ में आ जाए, दो चार फिल्म देख लो इंग्लिश का, समझ में आना ऑटोमेटिक स्टार्ट हो जाएगा। कुछ नहीं है। जैसे कि पापा, पापा को क्या बोलते हो? फादर, हो गया। मम्मी को क्या बोलते हो? मदर। यही तो इंग्लिश है भाई, इसमें क्या है, कुछ नहीं है। तो आशा करते हैं कि मेरा बात आप लोगों को समझ में आया होगा। अगर वीडियो समझ में आया तो एक कर देना लाइक। फिर मिलते हैं अगले वीडियोस में।